होली से पहले ही बढ़ने लगा प्याज का दाम, 15 दिन में 30 फीसद तक चढ़ गए रेट। दरअसल इस बार होली में ग्राहकों को महंगे प्याज की खरीदारी करनी पड़ सकती है। होली में प्याज की खपत बढ़ जाती है, जिसके कारण दाम बढ़ते हैं, पर इस बार होली से पहले ही प्याज की कीमतें 30 फीसद तक बढ़ चुकी हैं। देश के खुदरा बाजारों में प्याज की कीमतों में 30 फीसद की बढ़ोतरी पिछले 15 दिनों में देखने को मिली है। खुदरा बाजार में तीस रुपये किलो की दर से बिक रही प्याज अब चालीस रुपये प्रति किलो की दर से बिक रही है। सिर्फ प्याज ही नहीं, बाजारों में आलू की कीमतों में भी 25 से 30 फीसद की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। गौरतलब है कि हाल ही में सरकार ने देश में प्याज की कम होती कीमतों को देखते हुए एक लाख टन प्याज के निर्यात को मंजूरी दी थी, पर उस वक्त सरकार की शर्त ये थी कि जब तक प्याज की घरेलू कीमतों में बढ़ोतरी नहीं होगी तब तक निर्यात जारी रहेगा। प्याज की बढ़ती हुई कीमतों को देखते हुए अब लोकसभा चुनाव तक प्याज के निर्यात पर लगे प्रतिबंध के हटने की फिलहाल कोई उम्मीद नहीं है। वहीं कयास लगाए जा रहे हैं कि देश में अप्रैल महीने में लोकसभा चुनाव हो जाएंगे। आपको बता दें कि सरकार ने प्याज किसानों की आय बढ़ाने की मंशा के साथ ही एक लाख टन के आसपास प्याज के निर्यात को अनुमति दी थी। वहीं खुदरा बाजार में प्याज की बढ़ती कीमतों में बढ़ोतरी के पीछे की वजह यह मानी जा रही है कि इस बार रबी सीजन में प्याज की बुआई कम हुई है, इसके कारण उत्पादन में कमी आ सकती है। सरकारी अनुमान के मुताबिक 2023-24 में प्याज के उत्पादन में पिछले साल के मुकाबले 16 फीसद तक की कमी आ सकती है। अनुमान लगाया जा रहा है कि इस साल प्याज का उत्पादन दो सौ चौवन लाख टन रह सकता है, जबकि पिछले साल प्याज का उत्पादन 302 लाख टन हुआ था। देश में सबसे अधिक प्याज का उत्पादन महाराष्ट्र में होता है और इस बार महाराष्ट्र में भी प्याज का उत्पादन कम होने की आशंका है। देश में रबी सीजन के दौरान साठ फीसद से अधिक प्याज का उत्पादन होता है। मिली जानकारी के अनुसार सरकार फिलहाल लोकसभा चुनाव तक किसी भी प्रकार का कोई रिस्क नहीं लेना चाहती, इसीलिए सरकार लोकसभा चुनाव होने तक आलू और प्याज की कीमतों को कंट्रोल में करना चाहती है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो अगर खुदरा बाजार में प्याज की कीमत 30 से 35 रुपए किलो तक बनी रहती है तो 31 मार्च के बाद प्याज के निर्यात पर लगाया गया प्रतिबंध हटाया जा सकता था, पर फिलहाल ऐसी कोई संभावना नहीं दिखाई दे रही, क्योंकि होली का त्यौहार है और प्याज की मांग अधिक होगी, तो इसके चलते माना जा रहा है कि आगे कीमतों में तेजी आ सकती है। Bureau report, market times TV.